Hi friends, welcome to insidermantra channel. Don't forget to subscribe my channel.
Know the law series में जानेंगे हम इस बार writ Habeas Corpus के बारे में। Habeas Corpus होता क्या है। मैंने आपको पिछले वीडियो में जो है article 32 के बारे में बताया था, जिसे बी आर अंबेडकर जो है heart and soul of the constitution कहते हैं। क्यों कहते हैं, ये सारा डिटेल मैंने बताया था, इंपॉर्टेंट केस भी बताया था। अब हम जानेंगे कि type of writ क्या होते हैं और Habeas Corpus एक एक writ करके हम बात करें तो आज हम जानेंगे Habeas Corpus के बारे में। टोटल फाइव writ होते हैं habeas corpus, mandamus, certiorari, prohibition, quo-warranto. तो यहाँ जानेंगे writ किससे रिलेटेड है, कौन से प्रोविजन से। सुप्रीम कोर्ट के article 32 से रिलेटेड होता है। ये इशू करता है article 32 के अंतर्गत। अगर आपका फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो वो इशू करता है। और हाई कोर्ट जो है article 226 के अंतर्गत जो है writ जारी कर सकता है। तो इस वीडियो में हम जो है एक एक writ के बारे में बात करें। सबसे पहले हम बात करें Habeas Corpus के बारे में। नेक्स्ट सीरीज में हम जो है Mandamus के, फिर उसके बाद प्रोहिबिशन, फिर certiorari एंड जो है quo-warranto, ऐसे करके हम बात करेंगे। तो छोटा छोटा ये वीडियो है, आप आसानी से समझ भी जाओगे। तो आज हम बात करेंगे Habeas Corpus के बारे में। मैं आपको बता ही दिया हूँ कि article 32 सुप्रीम कोर्ट से और 226 जो है आर्टिकल हाई कोर्ट के लिए writ जारी कर किया जाता है, उसके द्वारा कर सकते हैं ये। Habeas Corpus क्या होता है? Habeas Corpus एक लैटिन वर्ड है, मीनिंग होता है you must have a body, मतलब आपके पास शरीर होना चाहिए, मतलब एक जीता जागता इंसान होना चाहिए। Writ जो है Habeas Corpus क्या होता है, अगर किसी को जो है डिटेन कर दिया जाता है, जेल में रख दिया जाता है, तो उसको जो है मजिस्ट्रेट के सामने 24 घंटे के अंदर जो है पेश नहीं किया जाता, तब जो है Habeas Corpus writ जारी किया जाता है। याद रखिएगा, किसी को जो है इलीगली डिटेन करके 24 घंटे के अंदर जो है मजिस्ट्रेट के सामने पेश नहीं किया जाता, अवैध तरीके से उसको जेल में डाला जाता है, तो जो है वो writ जारी करके जो है उसको जो है अपराधी को हिरासत में रिहा करना होता है। मेन उद्देश्य क्या होता है Habeas Corpus का, कि जो है अपराधी को दंडित करना नहीं होता, अवैध तरीके से हिरासत में लिए गए व्यक्ति को रिहा करना होता है। तो ये बहुत ही important Habeas Corpus किसके लिए जारी होता है कि अगर जिसको जो है इलीगली जो है डिटेन कर दिया गया पुलिस द्वारा, इलीगली उसको जो है गिरफ्तार कर लिया जाता है और जेल में डाल दिया जाता है, तो वो writ के द्वारा, Habeas Corpus writ के द्वारा उसको जो है रिहा कराया जा सकता है। ये क्या करता है, article 21 आप जानते हैं राइट टू लाइफ होता है, protection of life and personal liberty होता है। ये इमरजेंसी के दौरान भी सस्पेंडेड नहीं किया जा सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये कि कौन सा आर्टिकल जो इमरजेंसी के दौरान भी सस्पेंड नहीं किया जाता है, तो article 21 है ये। इसमें जो है Habeas Corpus बहुत ही वैल्यूबल writ हो जाता है, क्योंकि ये पर्सनल लिबर्टी होता है एक व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए। तो वहाँ पे जो है अगर किसी को इलीगली तरीके से गिरफ्तार किया जाता है तो उसको जो है Habeas Corpus writ के द्वारा आप उसको छुड़ा सकते हैं। अगर जो है पुलिस अवैध तरीके से गिरफ्तार करती है, उसको छोड़ना नहीं चाहती है, गिरफ्तार करने के बाद मजिस्ट्रेट के सामने 24 घंटे के अंदर अगर पेश नहीं कर रही है पुलिस, तो आप उसके खिलाफ सादे कागज़ पे जो भी गिरफ्तार हुआ है वो या उसके परिवार वाले सादे कागज़ पे ये Habeas Corpus का writ डाल सकते हैं, जिससे जो है तुरंत फंडामेंटल राइट वायलेशन का सुनवाई सुप्रीम कोर्ट करता है और उसको जो है मेन काम है रिहा करना है। इसका यही है बंदी प्रत्यक्षीकरण का हिंदी जो है। ये Habeas Corpus कौन डाल सकता है, तो व्यक्ति जो स्वयं जो है हिरासत में है वो डाल सकते हैं या उसका ओर से कोई भी व्यक्ति दायर कर सकता है, जो भी जो है देखता है कि गलत तरीके से इलीगली डिटेन किया गया है पुलिस द्वारा, उसको ज़बरदस्ती जेल में रखा गया है, तो कोई भी उसके बिहाफ में डाल सकता है। ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Writ Habeas Corpus कौन डाल सकता है? कोई भी डाल सकता है, इवन जो विक्टिम है वो, वो भी या उसके बिहाफ में कोई भी डाल सकता है। अब हम इंपॉर्टेंट केस की बात करते हैं तो एडीएम जबलपुर वर्सेस शिवकांत शुक्ला बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है। इसको Habeas Corpus case भी जान, नाम से जानते हैं। अगर आपका क्वेश्चन आता है कि Habeas Corpus case कौन सा है तो एडीएम जबलपुर वर्सेस शिवकांत शुक्ला 1975 का केस था। इसमें, इसमें पीएन भगवती ने बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है जजमेंट दिया था, persons right to not be unlawfully detain can be suspended. किसी भी जो है व्यक्ति का जो है राइट को जो है अनलॉफुली डिटेन या सस्पेंड नहीं किया जा सकता। बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन था ये, तो ये इंपॉर्टेंट केस है, याद रखिएगा ये। आप I hope आपको समझ में आ गया Habeas Corpus क्या होता है, बंदी प्रत्यक्षीकरण। Thanks for watching, like and subscribe करना मत भूलिएगा। कोई डाउट या प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में कॉन्टेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में एक और Writ के साथ मिलेंगे। Thank you.